नमस्कार दोस्तों, GK RAFTAR चैनल पर आपका स्वागत है एक महत्वपूर्ण वीडियो के साथ। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, मैं आपको इसके बारे में कंप्लीट जानकारी दूंगा कि ग्राम सचिव patwari, कैनाल patwari, आप सभी जानते हैं कि इनका एक कॉमन एग्ज़ाम होना है। इसके लिए हम क्या पढ़ें और क्या ना पढ़ें, ये कन्फ्यूज़न पैदा हो चुकी है, क्योंकि एचएससी द्वारा पैटर्न न निर्धारित करने के कारण ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इस वीडियो में मैं जो महत्वपूर्ण पॉइंट है उनके बारे में डिस्कस करूंगा, आप इस वीडियो के साथ बने रहें। दोस्तों, कहने को तो एचएससी ने पिचहत्तर परसेंट वेटेज है वो general awareness, reasoning, math, science, computer, English, Hindi इन सबको दे दिया है, लेकिन एचएससी का आप जानते ही हैं कि हो सकता है कि एचएससी जो रीजनिंग है उसी में से पिचहत्तर परसेंट पूरे कर दे और जो बाकी के सब्जेक्ट बता रहे हैं इनके एक एक दो दो परसेंट ही आए। इस प्रकार कंप्यूटर के क्या पता पिचहत्तर परसेंट में कंप्यूटर के साठ परसेंट दे दे और पंद्रह परसेंट में बाकी को निपटा दे। तो इस प्रकार से एचएससी है वो कुछ भी कर सकती है, इसीलिए ये कन्फ्यूजन पैदा हो रही है। मेरा सबसे पहला सजेशन आपको ये है कि आप कोचिंग सेंटर के चक्कर में ज़्यादा ना पड़ें, सेल्फ स्टडी है वही ज़्यादा काम आने वाली है। सेल्फ स्टडी से ही आप कुछ कर सकते हैं। अगर एचएससी के पीछे के जो अभी के एग्ज़ाम हुए हैं उनको देखें तो रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है जो हर पेपर में आया है। तो आपको मेरा दूसरा सजेशन है कि आप रीजनिंग को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम दें और रीजनिंग अच्छे से करें, क्योंकि रीजनिंग पक्का आएगी, हर पेपर में रीजनिंग आई है। और तीसरा मेरा आपसे सजेशन है मैथ का, आप मैथ को ज़रूर करें क्योंकि मैथ पक्का आएगा, हर पेपर में मैथ आया है, हिंदी, इंग्लिश और हरियाणा जीके ना आए लेकिन मैथ ज़रूर आता है। तो मैथ करें और मैथ को भी आप एडवांस लेवल तक ना करें, केवल जो बेसिक मैथ है उसी को करें। हर प्रकार के जो मैथ के क्वेश्चन हैं उनको बेसिक कर लें और जो एडवांस लेवल है उसको छोड़ दें, उसमें ज़्यादा माथा पच्ची ना करें। तीसरा जो सब्जेक्ट है जिस पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है वो है कंप्यूटर। जो बेसिक कंप्यूटर के क्वेश्चन होते हैं उनको भी आपको करना बहुत ज़रूरी है। जो फाइल से रिलेटेड और जो कमांड से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा याद कर लें, उनको अच्छे से देख लें, क्योंकि ये भी लगातार आने वाला सब्जेक्ट है। उसके बाद आप थोड़ा बहुत साइंस भी कर सकते हैं और बाकी जो और बचे हुए इसके अंदर दिए गए सभी सब्जेक्ट हैं उनको थोड़ा-थोड़ा ज़रूर पढ़ लें। इसके साथ ही दोस्तों जो पच्चीस परसेंट वेटेज हरियाणा के बारे में दिया गया है उसके अंदर भी हो सकता है कि ऐसे क्वेश्चन आए जो अभी तक किसी कोचिंग संस्थान या यूट्यूब पर किसी ने ना करवाए हो, एडवांस लेवल के क्वेश्चन इसके अंदर आ सकते हैं, तो उन पर भी आप थोड़ा गौर कर लीजिएगा। इस वीडियो में जो मैंने बताया है वो सिर्फ मेरा आइडिया है, इसे आप फाइनल न समझें। और जो एचएससी है वो कुछ भी कर सकती है ऐसा आप भी जानते हैं, लेकिन जो मेरे हिसाब से जो आइडिया मेरे को आया था वो मैंने आपके साथ शेयर किया है। लगातार इसी तरह की अपडेट पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।